अस्सलाम वालेकुम बेटा। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं एक और most important topic chapter wave का, जिसको हम कहते हैं बेटा refraction of waves. Reflection थोड़ा सा आसान था, आई uh, मीन दो तीन चीज़ें थी उसमें न्यू, बाकी मेरे ख्याल से कुछ इतना ख़ास न्यू नहीं था बेटा। तो अब जो टॉपिक हम स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है refraction of wave, इसमें आपको कुछ कुछ नया सीखने को ज़रूर मिलेगा। सो बेटा हम स्टार्ट करते हैं इसकी डेफिनेशन से। What is refraction of wave? It is basically the bending of waves. Wave wave bend कर रही है। बेंड मतलब क्या कर रही है बेटा? सीधी जा रही थी, थोड़ा सा अपने पाथ से डेविएट हो गई। क्यों डेविएट हुई? Due to change in speed. बेटा refraction of waves पढ़ा रहा हूं, फिर कभी refraction of light भी पढ़ाऊंगा। तो हो क्या रहा है, the bending of waves, path से डेविएशन हो रही है। वेव सीधी जाना चाहती थी, अचानक किसी न किसी रीजन की वजह से वेव सीधी जाते जाते थोड़ा सा टिल्ट हो गई, थोड़ा सा यहाँ जाना शुरू हो गई, थोड़ा सा यहाँ जाना शुरू हो गई। सो ये जो बेंडिंग ऑफ waves है बेटा, ये क्यों होती है? चेंज ऑफ स्पीड की वजह से, ये चेंज इन स्पीड की वजह से। अब स्पीड में चेंजिंग क्यों आती है, इसके बहुत से फैक्टर्स हैं। उनमें से एक फैक्टर बेटा ये है कि जब भी वाटर waves डीप से, that's mean ज़्यादा गहरे से कम गहरे पानी तक जाती हैं, डीप से शैलो रीजन की तरफ मूव करती हैं। कौन मूव करता है? वाटर waves. तो होता क्या है कि वाटर waves के डायरेक्शन में बेंडिंग आ जाती है, डायरेक्शन डेविएट हो जाती है, वो अपने पास से थोड़ा सा बेंड हो जाती है। क्लियर? कैसे बेंड होती है हम इसमें बात करेंगे बेटा, बिल्कुल परेशान नहीं होना। अभी सिर्फ इस बात पे फोकस करो, the bending of waves, wave bend कर रही है। क्यों बेंड कर रही है? क्योंकि चेंज इन स्पीड है। चेंज इन स्पीड क्यों है? क्योंकि वाटर डीप रीजन से शैलो रीजन की तरफ जा रहा है। तो अब हम देखते हैं कि जब भी वाटर waves डीप से शैलो रीजन की तरफ जाती हैं तो उससे होता क्या है, चेंज इन स्पीड आती है। एक चीज़ तो हमने पढ़ ली, फिर इसके साथ साथ और कौन से फैक्टर्स पे इफेक्ट करता है ये डीप से शैलो की तरफ जाना, आइए हम स्टार्ट करते हैं बेटा। सो सबसे number one point, what is basically refraction? When refraction of wave, when water waves move from deep to shallow region, when the speed of water waves decreases. तो हमने सबसे पहली चीज क्या पढ़ी कि जब भी वाटर waves डीप से शैलो की तरफ जाती हैं बेटा, तो पहली चीज में चेंजिंग आती है, वो चीज क्या है? स्पीड ऑफ waves क्या हो जाती है? डिक्रीज हो जाती है। तो बेटा इस चीज को माइंड में बिठा लो, मेमोराइज कर लो कि जब भी वाटर waves डीप से शैलो रीजन की तरफ गई, स्पीड क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। उसके बाद क्या होगा? It bends towards the normal. ठीक हो गया बेटा। तो अब मैं आपको इसको एक और तरीके से समझाता हूं, फिर हम एनिमेशन पे दोबारा आते हैं, ठीक है। पहले मुझे सिंपल करके आपको समझाना है, ठीक है। ओके बेटा, जरा बड़े ध्यान से बेटा सबने सुनना है मेरी बात। हो क्या रहा है, ध्यान से प्लीज सुनिएगा। ये मैं दो रीजन बना रहा हूं, okay. So this one is the deep region, okay, and this one is the shallow region.
कम गहरा है, एक ज़्यादा गहरा है। क्लियर हो गया? Now please बड़े ध्यान से बेटा सुनिएगा। सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, हम यहाँ पे बना लेंगे एक नॉर्मल लाइन बना लेंगे। So this is basically the normal line, okay, this is basically the बेटा कौन सी लाइन, नॉर्मल लाइन, जो कि सरफेस के क्या है, परपेंडिकुलर है। अब डीप रीजन की बाउंड्री ये है जहां तक खत्म हो रहा है, शैलो रीजन की बाउंड्री यही लाइन है, ये वाली लाइन है जो कि यहीं से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। Now please बेटा बड़े ध्यान से अगेन सुनिएगा सब बच्चे, क्या हो रहा है, वाटर waves आ रही हैं। पहले मैं आपको सिर्फ एरो हेड से समझाता हूँ। तो ये बेटा, अ, वाटर waves आई और इस पॉइंट पे आके इन्होंने स्ट्राइक किया, ठीक है, या इस रीजन में एंटर होना चाहती हैं। तो जब भी बेटा बड़े ध्यान से आप सुनिए, सुनिएगा प्लीज़, जब भी वाटर waves डीप रीजन से किस रीजन में आती हैं, शैलो रीजन में आती हैं, तो सबसे पहली चेंजिंग जो उनमें आती है कि वो टुवर्ड्स the normal bend हो जाती हैं, towards the normal bend, bend towards the normal कर लो, ठीक है, बेंडिंग टुवर्ड्स the normal कर लो। क्लियर हो गया? ये क्यों हो रहा है बेटा? मैं पहली चीज़ लिख रहा हूँ कि क्योंकि स्पीड चेंज हुई है। क्या हुई है? स्पीड चेंज हुई। कब हुई है स्पीड चेंज? चेंज जब भी डीप से किस रीजन में आप जाओगे, शैलो रीजन में वाटर waves को लेके जाओगे तो उसकी स्पीड में चेंज आएगा। अब जब स्पीड में चेंजिंग आ गया तो उससे क्या हुआ? उससे होगा ये कि वाटर waves बेंड कर जाएंगी बेटा, कहाँ? नॉर्मल की तरफ। अब ज़रा बड़े ध्यान से प्लीज़ सुनिएगा, अगर ये वाटर waves, ये शैलो रीजन ना होता तो वाटर waves ऐसे जाती, बिल्कुल स्ट्रेट चली जाती ना बेटा। अब ऐसे नहीं हो, नहीं हुआ, ये वाटर waves कहाँ जा रही हैं, ज़रा सुनते रहिएगा प्लीज़, सुनते रहिएगा। ये वाटर waves इस तरफ जाना शुरू हो जाएंगे, that's mean ये टुवर्ड्स the normal bend होगी। मैंने बहुत ज़्यादा बेंडिंग करा ली, आप इतनी सी करवा लो। क्लियर हो गया ना? तो एक दफ़ा दोबारा समराइज करते हैं, हमने देखा क्या, हमने देखा ये कि वाटर waves जब भी डीप से शैलो रीजन की तरफ जाएंगे बेटा, तो सबसे पहली चीज़ जो उनमें हमें देखने को मिली, हमने देखा उसकी स्पीड चेंज हो गई। दूसरी चीज़ जो हमें देखने को मिली वो ये कि वाटर waves बेंड हो गई हैं, बेंड हो गई हैं towards the normal. Towards the normal मतलब क्या, ये नॉर्मल है तो वाटर waves बजाय इस तरफ जाती है, water waves towards the normal bend होके आप इस डायरेक्शन की तरफ जा रही हैं बेटा। Is it clear कि नहीं clear? So number one, speed change हुई, ओके। दूसरा फैक्टर जो हमने देखा बेटा वो ये देखा कि wavelength, अच्छा चेंज की जगह मैं डिक्रीज अब लिख दूं, मेरे ख्याल से अब आपको समझ आ जाएगी। तो स्पीड क्या हो गई बेटा, डिक्रीज हो गई है, ठीक है। स्पीड इंक्रीज भी हो सकती थी ना, चेंज का मतलब यही है, डिक्रीज भी हो सकती थी, इंक्रीज भी हो सकती थी। तो इस पर्टिकुलर फिनोमेना जिसमें वाटर waves डीप से शैलो की तरफ जा रही हैं, स्पीड डिक्रीज हो गई बेटा। अगर स्पीड डिक्रीज हुई है तो हमने देखा कि अब wavelength भी क्या हो चुकी है, डिक्रीज हो चुकी है। क्या मतलब निकला, बड़े ध्यान से प्लीज सबने सुनना है, मैं अभी आसान करके समझाऊंगा, बाद में इसको कॉम्प्लिकेटेड करेंगे। पहले wavelength का साइज इतना था, ठीक है, ये बड़ी बड़ी मैंने ओपनली वेव सुना दी, ठीक है। अब जब मैं wavelengths को देखता हूं तो उनकी स्पेसिंग इतनी है। बात समझ पाए हैं कि नहीं समझ पाए? ध्यान से अगेन सुने, यहां तक पहले wavelength थी बेटा कितने सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर। इन दो कंसेक्यूटिव लाइंस वेव फ्रंट्स के दरमियान अब wavelength हो गई है बेटा 2 सेंटीमीटर। ये अपने पास से मैं वैल्यू ले रहा हूँ, लेकिन पॉइंट यही समझा रहा हूँ कि जब भी वाटर वेव डीप से शैलो रीजन की तरफ मूव करती हैं तो सबसे पहली चेंज जो उनमें आती है वो ये है कि, कि उनकी स्पीड डिक्रीज हो जाती है। जब स्पीड डिक्रीज होती है तो वेव बेंड कर जाती है towards the normal. Second point हमने समझ लिया। थर्ड पॉइंट हम सीख रहे हैं, जब स्पीड डिक्रीज होती है तो wavelength क्या हो जाती है, wavelength भी बेटा डिक्रीज हो जाती है। तो I hope so कि आपने ये भी समझ लिया होगा। पहले लैम्डा 5 सेंटीमीटर है, अब मैंने कितना बना दिया, 2 सेंटीमीटर बना दिया। क्लियर बेटा? थर्ड पॉइंट हम समझते हैं, फ्रीक्वेंसी सेम रहती है। फ्रीक्वेंसी क्या रहती है, स्टेज सेम। क्यों सेम रही? वही जो लॉजिक मैंने आपको v is equal to F lambda में बताई थी कि अगर फ्रीक्वेंसी को कांस्टेंट रखोगे तो स्पीड और wavelength आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शन हो जाएंगे। फ्रीक्वेंसी किस पे डिपेंड करती है? फ्रीक्वेंसी सिर्फ सोर्स पे डिपेंड करती है। अगर सोर्स फ्रीक्वेंसी चेंज करेगा तो फ्रीक्वेंसी चेंज होगी, अदरवाइज refraction में फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती। Logic clear? I hope so ये चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी बेटा। रिवाइज करके बार बार सुन लें मेरी बात तो मज़ीद इंशाल्लाह बेहतरी हो जाएगी। हम इसको दोबारा भी बनाएंगे अभी थोड़ी देर बाद। अभी हम चेक करते हैं कि इस स्लाइड में क्या लिखा है। So when the speed of the waves decreases it bends toward the normal, हमने समझ लिया। In case of water waves, wave will bend towards the normal when coming from the deep to the shallow region. बेटा जी जी कोई मसला परेशानी तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा। Now what is deep region? Deep region को ऐसे हम ट्रीट करते हैं कि ये हाई स्पीड रीजन है, यहाँ पे स्पीड ज़्यादा तेज़ होती है, wavelength ज़्यादा होती है। शैलो रीजन कौन सा होता है जहाँ पे स्पीड क्या हो जाती है बेटा, कम हो जाती है और wavelength भी, सॉरी स्पीड यस कम हो जाती है एंड wavelength भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। So v is directly proportional to wavelength considering के फ्रीक्वेंसी क्या रहेगी, कांस्टेंट है। अब इन दो एनिमेशंस को देखें बेटा, I hope so कि आपको समझ आ रही होगी कि फ्रीक्वेंसी किस तरह से, सॉरी फ्रीक्वेंसी तो सेम है, wavelength किस तरह से डिक्रीज हो रही है। स्पेसिंग देखें, स्पेसिंग बेटा इस एनिमेशन में देखो, देखो स्पेसिंग ज़्यादा है, इस एनिमेशन में देखो, देखो स्पेस कम है, ठीक है बेटा। तो अब यहाँ भी इस, इस फिनोमेना को हम एक दफ़ा दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ। अभी मैंने ये चीज़ समझाई है, फिर इस चीज़ को मैं इंशाल्लाह दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। नाउ जी <clears throat> नेक्स्ट हमारे पास यही चीज़ है I guess. Okay, ये स्पीड, ये bends away from the normal हमें बता रहा है, ठीक है। तो अब हम इसको एक और, एक और दफ़ा दोबारा बना लेते हैं, ठीक है। तो मैंने अभी बताया था वो फ-, सारा फिनोमेना बताया। अब बेटा मैं दूसरा फिनोमेना बस समझाता हूँ। तो मैंने अगेन एक बाउंड्री बना ली बेटा, बाउंड्री बना ली। Now listen please, अब ये कौन सा रीजन है? ये है शैलो रीजन। इसका मतलब है वाटर waves कम गहरे पानी से ज़्यादा गहरे पानी की तरफ आ रही हैं। शैलो रीजन से किस रीजन की तरफ आ रही हैं? डीप रीजन की तरफ आ रही हैं। Okay, so now again I have to draw a normal line at the first step. So if I draw a normal line over here like that, so this could be the N, which is the normal line, and this will be the making angle of 90 degree. Okay, थोड़ा सा टिल्ट है लेकिन गुजारा I hope so चल जाएगा। थोड़ा सा 90 डिग्री बन जाएगा, ध्यान से प्लीज़ देख लीजिएगा, ठीक है, 90 डिग्री। नाउ जी बेटा हो क्या रहा है, बड़े ध्यान से आप सबने सुननी है मेरी बात। वाटर waves आ रही हैं, वाटर waves इस, इस तरह आ रही हैं। कहाँ आ गई ये वाटर waves आ रही, ये आके इन्होंने इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट किया, ठीक हो गया। वाटर waves की मैं कैसे शेप्स बनाऊंगा, ऐसे बनाऊंगा, एक दो तीन बना रहा हूँ, ठीक है। चलो इनके दरमियान बेटा मैं स्पेस रख देता हूँ, lambda is equal to how much, how many centimetre, 3 centimetre कर लेते हैं। क्लियर कि नहीं क्लियर? अच्छा जी, जैसे ही शैलो से डीप रीजन वाटर waves जाने की कोशिश करते हैं, बेटा मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ तीन चीज़ों में मसला आना शुरू हो जाता है। Number first point is speed क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। पहले क्या बताया था, पहले बताया था स्पीड डिक्रीज होती है, अब क्या बता रहा हूँ, स्पीड इंक्रीज होती है। The number second point is wavelength क्या होगी बेटा, wavelength इंक्रीज हो जाएगी just because both are directly proportional to each other. इन दोनों के दरमियान रिलेशन क्या होता है, डायरेक्ट रिलेशन होता है, ठीक है। I hope so कि ये भी समझ में आ गया होगा आप सबको, ठीक है। ओके, सो वेव पहले क्या था, wave bend towards the normal, now इस कंडीशन में क्या है, wave bends away from the normal, away from normal. Is it clear और not? Good. So frequency same रहेगी, इसमें भी फ्रीक्वेंसी हमारे पास क्या रही, सेम रही। सो ये लिस्ट आउट कर लो बेटा। अब हम डायग्राम को कंप्लीट कर लेते हैं। डायग्राम को कंप्लीट किस तरह करेंगे कि वेव अगर सीधा जाना चाहती ना बेटा तो ऐसे जाती, ठीक है। अच्छा ये लाइन थोड़ी सी टिल्टेड है, इसको थोड़ा सा प्रो आप, आप स्केल से ड्रॉ करना प्रॉपर बना लो, ठीक है। इसको यस ऐसे परपेंडिकुलर प्रॉपर बना लीजिए, ठीक है। अच्छा अगर ये वेव बेटा ये डीप रीजन ना होता तो ये वेव किस तरह जाती, क्या बता सकते हो? ये ऐसे जा-, चली जाती ना, क्या ख्याल है? लेकिन अब ये ऐसे नहीं जाएगी, अब ये बेटा किस तरह जाएगी, ये away from the normal bend, तो नॉर्मल ये है बेटा, इससे दूर भागेगी, दूर भागेगी तो ये इधर बेंड हो जाएगी। अच्छा जी, एक, एक मार्क्स के लिए हमने ये चीज़ कर ली, ठीक है। ल-, यहाँ से शुरू कर लीजिएगा लाइन, चलो अब सही है मेरे ख्याल से बेटा, ठीक है। अच्छा wavelength कितनी है, 3 सेंटीमीटर। wavelength होती क्या है, इंक्रीज होती है। इसका मतलब है अब जो वेव फ्रंट्स बनाऊंगा वो एक वेव फ्रंट्स इधर बनाऊंगा, एक बेटा इधर बनाऊंगा और एक बेटा यहाँ पे बनाऊंगा। अब इनके दरमियान स्पेसिंग कितनी है, lambda is equal to 6 centimetre. So ये मैं वैल्यूज अपने पास से ले रहा हूँ, पॉइंट समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि लैम्डा wavelength क्या हो गई है, इंक्रीज हो गई है, ठीक है। स्पीड भी इंक्रीज हो गई, जबकि जो वेव है बेंड्स होगी टुवर्ड्स द नॉर्मल और frequency remain same, frequency same हो गई। Is it clear कि नहीं?
सो I hope so कि ये चीज़ भी समझ आ गई होगी, ठीक है। तो अब हम, अ, इस डायग्राम को एक दफ़ा दोबारा कर लेंगे, अभी इसको फ़िलहाल हम रहने देते हैं, अ, क्योंकि थोड़ी सी मुश्किल है। पहले सिंपल चीज़ें बेटा समझते हैं, फिर हम डिफ़िकल्ट चीज़ों की तरफ आएंगे, ठीक है। नाउ जी, अ, refraction के टॉपिक में ये डायग्राम मैं समझा दूंगा, प्लीज़ इसको नोट डाउन कर लें, मैं इसको छोड़ नहीं रहा, दोबारा समझा दूंगा, लेकिन अभी आप सिंपल डायग्राम समझो, फिर हम दोबारा उसकी तरफ चलते हैं। जी बेटा नेक्स्ट है <clears throat> the frequency of any wave, क्या लिखा है जी, depends on the source only, तो मैंने भी आप सबको यही बताया। Changing velocity and the wavelength doesn't alter frequency of the wave in refraction, rather changing frequency. तो बेटा ये सारी बातें I hope so कि आप नोट डाउन कर लोगे, मेरे ख्याल से यही मैंने सारी रिपीट की हैं और यही आपको मैं समझाता आया हूँ, ठीक है। नेक्स्ट जी, अब हम चलते हैं refraction के मेजर पार्ट की तरफ और हम देखते हैं कि जब भी रीजन शैलो हो और शैलो से वेव कहाँ जा रही हो, डीप रीजन में जा रही हो, that's mean fast region में जा रही हो, तो होता क्या है बेटा, अब हम इस चीज़ का एक ऑपरेशन से करते हैं, ठीक है। तो जब भी वेव, ये देखो बेटा, ये स्लो स्लो जा रही है, आराम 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 से स्लो स्लो जा रही है। अच्छा, इसके अंदर आया तो ऐसा समझो आर्मी का कोई कैंप आ गया, वहां पे तो सारे भाग रहे थे, तो इनकी वेव्स को जो जो हिस्से डीप रीजन में एंटर हो गए हैं उनको भागना पड़ जाएगा, ठीक हो गया। तो अगर उनको वो भागेंगे तो that's mean ये अपने ओरिजिनल पाथ से क्या हो जाएंगे, आगे निकल जाएंगे ना, ये भी आगे निकल जाएगा, ये भी आगे निकल जाएगा, ये भी आगे निकल जाएगा। I hope so कि सोचोगे तो समझ में आ जाएगा ये कॉन्सेप्ट। तो देखें जी बेटा कैसे हो गई, लें जो पार्ट वेव फ्रंट्स का इंटर हो चुका है डीप रीजन में, वो बेटा as compare to the shallower region wave fronts आगे निकल जाएगा, फास्ट हो जाएगा। क्लियर? इसको सुन लो एक दफ़ा दोबारा वीडियो रिवाइंड करके, नहीं तो, अ, इसको एक दफ़ा ड्रॉ भी कर लीजिएगा। नाउ बेटा प्लीज, डीप से किस में जा रहे हो, शैलो रीजन में जाओ, तो शैलो समझोगे वहां भी लेजीनेस ही लेजीनेस है, लेजी हो जाएंगे जी। कौन लेजी हो जाएगा, वेव फ्रंट्स लेजी हो जाएंगे। तो लेजी हो जाएंगे तो इनसे, इनसे तो तेज नहीं चला जाएगा ना, तो ये कैसे हो जाएंगे, अपने आप से सोचें ज़रा। अब आंसर चेक करें तो ये वेव फ्रंट्स थोड़े से पीछे रह जाएंगे as compare to the, uh, deep region wave fronts. Okay, तो मेरे ख्याल से ये चीज़ आपको समझ पाई, समझ आई होगी। इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, I hope so कि आप इसको, अ, फिगर आउट कर लो, ठीक है। एक चीज़ का मैं मज़ीद इसमें इजाफा कर दूं, देखो इसमें जो wavelength है ना बेटा वो कम है, शैलो रीजन है ना, wavelength कम है, ठीक है, वेलोसिटी भी क्या है, कम है। इस रीजन में क्या हो गया, देखें जी बेटा, wavelength भी ज़्यादा हो गई, वेलोसिटी भी ज़्यादा हो गई है। ये बात मैं भूल गया था, ठीक है, आपको समझाना। इस रीजन में बेटा क्या है, ओके, इस रीजन में क्या है, wavelength कितनी है, ज़्यादा, डीप रीजन है ना, वेलोसिटी भी क्या है, ज़्यादा बेटा। इस रीजन में क्या है, wavelength कम, वेलोसिटी भी क्या कम होगी। क्यों? क्योंकि ये शैलोअर रीजन है। ओके, तो इसको एज it is याद कर। अब हम चलते हैं, वो जो डायग्राम मैंने आपको कहा था कि मैं बाद में समझाऊंगा, मैं आप समझाता हूँ उस डायग्राम को। आपके, अ, जो आसान क्वेश्चन आएगा तो वो ऐसे ही आएगा जैसे जहाँ तक मैंने अभी तक समझा चुका हूँ, आसान क्वेश्चन ऐसे आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन refraction से जब भी डिफिकल्ट क्वेश्चन आएगा बेटा तो वो इस तरह आएगा जो कि अभी मैं जैसे आपको समझाने लगा हूँ, ठीक है। तो आपको बड़ा सुकून से काम हो के मेरी बात को समझना है, परेशान नहीं होना, चीज़ों को मुश्किल नहीं लेना, सब चीज़ें आराम आराम से हर चीज़ समझ में आ जाएगी। तो सबसे पहली चीज़ बेटा जो आप ड्रॉ करते हो वो क्या होती है, वो सबसे पहले नॉर्मल लाइन होती है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे नॉर्मल लाइन को ड्रॉ करूँ तो वो किस तरह होगी, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है ना, इंटरसेक्शन मतलब जहाँ पे कोलाइड कर रही है वेव, जो बाउंड्री है, बाउंड्री है, इस पॉइंट पे ये वेव फ्रंट मैंने बना दिया आपके सामने, एरो हेड बना दिया। तो अगर ये एरो हेड नहीं बना हुआ तो आपने ड्रॉ कर लेना है, जो कि हमेशा किस एंगल पे रहेगा, 90 डिग्री पे रहेगा। बस ये बातें आपने जहन में रखनी है, ठीक हो गया बेटा। अच्छा, अब हम आगे चलते हैं। तो जब भी ये वेव फ्रंट्स आगे मूव करेगा इस पॉइंट पे, तो सबसे पहली चीज़ बेटा आपको क्या बनानी है, आपको इस पॉइंट पे नॉर्मल लाइन बनानी है। तो ये मैंने क्या बना ली, एक नॉर्मल लाइन बना ली है, ठीक है। अभी, अभी ड्रॉ नहीं कीजिएगा, पहले समझ लें मेरे से। तो जब भी रे डीप, जो मैंने अभी आपको नोट्स में लिखवाया है, जब भी रे डीप से शैलोअर में जाती है तो वो wavelength श्रिंक हो जाती है, स्पीड भी कम हो जाती है और wave towards the normal bend हो जाती है। इसका मतलब है वेव बेटा अगर सीधी जाएगी तो ऐसे जाएगी ना, लेकिन टूवर्ड्स the normal अगर होगी तो कैसे जाएगी, ऐसे जाएगी। थोड़ा सा ये, ये टूवर्ड्स the normal होगी, नॉर्मल के करीब हो जाएगी, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं कि क्या हमने सही इन चीज़ों का एनालिसिस किया या हमने कोई मिस्टेक कर दी है बेटा। तो हम सबसे पहले क्या ड्रॉ करते हैं जी, नॉर्मल लाइन ड्रॉ की, तो मेरे ख्याल से तो हमने सही ड्रॉ की थी। नेक्स्ट बेटा बेंड टुवर्ड्स the normal हो गई, तो ये देखिए सीधा जाना चाहती है ना, अब किधर जा रही है, towards the normal, that's mean इधर मूव हो गई, थोड़ी सी बेंड हो गई है towards the normal. So sorry, okay ji, all clear now ji. Next point, हाँ अब वेव फ्रंट्स किस तरह ड्रॉ करने हैं, जो मिसिंग वेव फ्रंट है जो डिसअपीयर हुए हुए हैं वो किस तरह हमने ड्रॉ करने हैं बेटा, वो बड़े ध्यान से आपने समझना है इस बात का। जो वेव जहां से डिसअपीयर हुई हुई है, बड़े ध्यान से प्लीज सुनिएगा, इस पॉइंट को जरा अच्छी तरह ग्रैस्प करो। जिस पॉइंट पे डिसअपीयर हुआ हुआ है ये वेव फ्रंट, उसी पॉइंट से इसके नीचे एक लाइन लगाओगे, क्योंकि इसको तो कंप्लीट तो करना है। अब ये शैलो रीजन में, that's mean ये लेजी है, ये स्लो हो जाएगा। तो आपने अब मजीद कुछ सोचना नहीं है, बस आपने यहाँ से एक ऐसी लाइन ड्रॉ करनी है जो कि वेव फ्रंट्स को किस एंगल पे टच करेगी, 90 डिग्री पे कट कर देगी। 90 डिग्री, 90 डिग्री, क्लियर कि नहीं क्लियर? 90 degree, 90 degree, is it clear कि नहीं? ठीक है, दोबारा देख लो, दोबारा देख लेते हैं हम, परेशान नहीं होना, शाबाश। सो बेटा देख लें, दो चीज़ें I hope so कि आपको समझ में आ गई होंगी। अब चेक करें, पहली वेव चेक करें, ये देखो ये कौन सा एंगल बना रही है यहाँ पे, ये 90 डिग्री बना रही है। तो आपने इस पार्ट से अपने इस वेक्टर डायरेक्शन के वेक्टर डायरेक्शन के एरो हेड को, वेक्टर को आपने इस तरह से कट करना है कि वेव फ्रंट्स और इसका हमेशा 90 डिग्री बरकरार रहना चाहिए। अब चेक करें बेटा, नेक्स्ट हो गई। देखो wavelength यहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पे ज़्यादा है wavelength, wavelength 5 centimetre, यहाँ पे wavelength कितनी है इमेजिन कर लो 3.5 सेंटीमीटर। क्लियर कि नहीं क्लियर? अब चेक करें बेटा, ये हो गया, then ये एंड then इस तरह करके हम इसकी प्रॉपर सारी की सारी शेप्स बना देंगे। I hope so कि आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ आया तो इसको दोबारा से एक दफ़ा रिवाइज करके दोबारा से समझ लें बेटा। हम आगे चलते हैं। Now जी नेक्स्ट कंडीशन है जी कि वेव शैलो से किस रीजन में जाने लगी है, डीप रीजन में जाने लगी है। सो फर्स्ट पॉइंट क्या, नॉर्मल ड्रॉ करेंगे। ये लें जी बेटा, नॉर्मल ड्रॉ करते हैं। सेकंड पॉइंट क्या, जब भी शैलो से डीप में जाना होता है तो wave away from the normal जाती है। इसका मतलब है अब वेव सीधा जाना चाहती है तो इधर तो नहीं आएगी, क्यों? क्योंकि ये तो टुवर्ड्स the normal हो गया, तो वेव किधर चली जाएगी, थोड़ा सा इधर चली जाएगी, अवे फ्रॉम the normal हो जाएगी। Is it clear बेटा? स्ट्रेट जा नहीं सकती, अवे फ्रॉम the normal जाएगी। दो बातें समझ में आ गई, तो चेक करें बेटा, यही मैंने किया। अब जो मैंने वेव फ्रंट्स ड्रॉ किए हैं, क्या आप ये जज कर पा रहे हो कि वेव फ्रंट्स कैसे थे बेटा? ऐसे थे ना, ये अगर गायब हो जाए, हाँ चलो मैं इसको बाय हैंड बना देता हूँ। इस तरह करके मैंने वेव को बना दिया। अब चेक करो इसको टू, ये अब, ये अब बिल्कुल सीधे नहीं आएंगे, ठीक है, कैसे आएंगे, थोड़े से इस तरह आ जाएंगे, ये ऐसे, सॉरी सॉरी ओके चेक कीजिएगा प्लीज़, चेक कीजिएगा, मैं दोबारा बना रहा हूँ। ये इस तरह तो, अ, उसमें आते हैं ना, डीप रीजन में आते हैं, सॉरी शैलो रीजन में आते हैं, ये इस तरह हो जाएंगे। 90 डिग्री पे फॉल करवाना है ना, जस्ट वेट, इस तरह, ऐसे ऐसे, ठीक हो गया कि नहीं? क्योंकि ये तेज़ है ना, डीप रीजन ना, तो डीप रीजन में आगे निकल जाएंगे। शैलो में होते तो पीछे रह जाते, पीछे रह जाते, इधर रह जाते, डीप में आया तो आगे निकल जाएंगे, ठीक है। तो इसको भी आप एक दफ़ा, अ, एक दफ़ा खुद ड्रॉ कर लो, देखो कोई चीज़ समझ नहीं आती कमेंट सेक्शन में बता दो, फिर मैं इंशाल्लाह आपको मज़ीद समझा दूँ। इस डायग्राम को एक दफ़ा दोबारा देख लें। ये देखो वेव फ्रंट्स कैसे हैं, लेजी हो गए हैं ना, तो ये स्लो हो गए, ये पीछे रह जाएंगे। हालांकि वेव फ्रंट्स को ऐसे होना चाहिए था, स्ट्रेट होना चाहिए था ना बेटा, देखो ऐसे होना चाहिए था वेव फ्रंट्स को, ऐसे होना चाहिए, लेकिन ये पार्ट मिसिंग पार्ट इनका किधर हो गया, लेजी हो गया, तो ये पीछे पीछे स्लो स्लो आ रहा है। अब चेक करें, ये पार्ट ज़्यादा फास्ट हो गए तो ये ऐसे हो जाएंगे, ठीक है, और इनके दरमियान जो wavelength है वो भी क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। वो देख लें wavelength भी बेटा कितनी हो गई है, ज़्यादा हो गई, ठीक हो गया। I hope so कि ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। नेक्स्ट है जी refraction, कि जब भी लाइट रे, ये वर्ड देख लें ज़रा, परपेंडिकुलर जब भी किसी भी medium के अंदर ट्रैवल कर दें, क्या मैंने बोला है परपेंडिकुलर, तो वो किसी पाथ पे डेविएट नहीं करती, वो बेंडिंग होती ही नहीं है। देखें जी, डीप रीजन है बेटा, डीप से किस में आ रहा है, शैलो रीजन में आ रहा है, फिर डीप में आ रहा है। तो चूंकि यहाँ पे परपेंडिकुलर हिट कर रहा है, 90 डिग्री पे हिट कर रहा है वेव की डायरेक्शन इस सरफेस को, इस वाइट सरफेस को, तो यहाँ पे कोई refraction, कोई, आ, कोई, कोई डेविएशन नहीं होगी बेटा। पाथ अपने, लाइट या वेव अपने पाथ से डेविएट नहीं करेंगे, ये बात लिख लो। No refraction when light enters perpendicular to the surface. तो होगा क्या, सिर्फ wavelength में चेंज आएगा और स्पीड में चेंज आएगा। refraction का मतलब क्या कि वेव जो है वो अपनी डायरेक्शन चेंज नहीं करेगा, ना टुवर्ड्स द नॉर्मल आएगा ना अवे फ्रॉम द नॉर्मल जाएगा, वो जाएगा किधर, एज इट इज अपनी डायरेक्शन को फॉलो करेगा। कब बेटा, जब परपेंडिकुलर हिट करेगा। Is it clear? तो आप देख लो ये सारी चीज़ें, I hope so कि आपको समझ में आ रही है। बिल्कुल स्ट्रेट हिट किया, अच्छा अब बिल्कुल स्ट्रेट जा रहा है तो फिर सीधा चला जाएगा और बिल्कुल स्ट्रेट आगे निकल जाएगा। लेकिन यहाँ पे wavelength ज़्यादा है बेटा, वेलोसिटी ज़्यादा है। यहाँ पे wavelength कितनी हो गई, कम हो गई। वेलोसिटी कितनी होगी, कम हो गई। यहाँ पे अगेन wavelength ज़्यादा, वेलोसिटी कितनी ज़्यादा होगी। ठीक है, हो गया बेटा। तो ये देख लो, ओह सॉरी मैंने इतना ज़्यादा कर दिया है, गंद बला मचा दिया है, तो इसको हम इरेज कर लेते हैं। ओके, तो आप चेक कर लो, मेरे ख्याल से I hope so. तो हमने नॉर्मल बना दिया ना, ये देखो रेड लाइन सबसे पहले क्या हमने बनाई बेटा, नॉर्मल बना दी, और ये हमने वेव की डायरेक्शन बना दी। क्लियर हो गया। इसको ज़रा खुद अंडरस्टैंड कर लो, अब ये चीज़ें काफ़ी मैंने समझा दी। हम ये वाला कर लेते हैं प्रिज्म का, तो देख लेते हैं कि नेक्स्ट हमारी कितनी स्लाइड्स रह गई हैं, और ये I guess हमारी दो ही स्लाइड्स रह गई। ठीक हो गया। तो हम इसको अब एक्सप्लेन करते हैं नेक्स्ट पार्ट में। यहाँ तक मेरे ख्याल से काफ़ी होगा इसका। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर। नेक्स्ट स्लाइड हम स्टार्ट करते हैं refraction इन प्रिज्म।